देखो दोसको यहां पर देख रहा हो तीन कंडल इधार लास्ट ननल बड़ी बड़ी रेडिव बन गई यह यहां पर मार्केट गिरे गाने यहां से मार्केट सब्सक्राइब चाहिए और जो चेंजिंग open interest है वो भी put side में ज्यादा है और PCR ratio भी plus में है तो यहां से market गिरेगा नहीं यहां से market चड़ेगा तो आप technical analysis के साथ साथ आप data भी analysis करते हो तो आपको market movement का पता चलेगा नहीं तो यहां पे जो लूटने वाले होते हैं जो नए trader होते हैं उसको लूटने वाले यहां पर बहुत होते हैं और यहां से market उपर जाएगी तो technical analysis के साथ साथ data analysis भी जरूरी है पूट कोल रेशियो रेजिस्टन्स और support यह भी जानना जरूरी है यह आप सब जान लीजिए क्योंकि खाली टेकनिकल analysis से आप डिफाइन नहीं कर सकते हैं कि मार्केट कहां तक जाएगी जो अभी इदर बन रही है आपके सामनी है अभी इदर से market उपर जाएगी इदर जो seller है उसने जो market operator है उसने यहां पर डर आउनी एक creation पैदा कर दी यहां पर जो नहीं जो मानलों के जो नए ट्रेडर है तो इधर से एक्जिट कर जाएंगे और जो नहीं कुछ लिया है और तीन केंडल यह ग्रीन देखके इधर इंट्री करेंगे किसमें पूट में तो जो इंट्री करेंगे उसका लोस होगा और जो पॉल में से निकल गए है उसको प्रॉपिट नहीं होगा क्योंकि यहां से market अभी उपर जाएगी इस एक इससे पता चलता है क्योंकि हमको technical analysis के साथ साथ data भी हमको देखना आता है और data चल जाता है और आपको data analysis करना है तो एनसी चेंज option पर जाके वहां पर एनसी में आप कोई भी इंडेक्स का data analysis कर सकते हैं देखो दोस्तों मैंने आपको कहा था ना यह तीन केंडल के बाद अभी देखो फोड़ी देर मार्केट साइड वज रही दस पंद्रा मिनिट और डाइर्क ग्रीन केंडल बन गई यहां पर हम देखेंगे कि यहां से market को उपर ही जाना है क्योंकि यहां पर data है ओ पोजिटि है तो न्यू ट्रेडर से उसके साथ गेम खिलते हैं वह भी समझना जरूरी है नहीं तो बजर में हम लोस कर बठेंगे यहां पर एक बड़ी केंडल आप देख सकते हो ग्रीन बनी है तीन केंडल के बाद अभी इधर इसके बाद भी सायद जो रेड केंडल बनती है क्योंकि मारकेट का टाइम भी साइडवेज थुड़ी दिर मारकेट साइडवेज रहेगी मेरोको ऐसा लगता है और बाद में यहां से मारकेट उपर ही जाना तो यहां पर यहां पर क्या आप एगजिट कर शक्ते हो और कमा सकते यहां पे हमको खरीदना नहीं है रहे हैं क्यूंकि हम ऋगूते देख रहे हैं कि हमको पर पर देखना ज़रुरी साथ हम तो शलुडिनि यह मार्केट में थीन दिनfen Sky यहां से लेक इधर नीचे लेकर रखा था फिर भी मेरा इधर तक मार्केट गई और शेल नहीं किया और वापस नीचे इधर तक आया तो मेरी जगह को दूसरा और होता निव ट्रेडर तो इधर ले ले लेता तो में इस नहीं ले लिए क्योंकि मेरे को पता था यह ओपरेटर का जाल है और तो मार्केट में जो और को डार आते हैं तीन केंडल पे हमें वाले ऐसा लगता है क्या से मार्केट गिरी यहां पर खीर लेता नहीं है technical के साथ-साथ आप data भी देखते हो तो data में आपको पता चलता है कि यहां से market गिरेगी नहीं क्योंकि market support के आजु बाजु है तो यहां से market नहीं गिर सकती अगर market resistance के पास होती बिल्कुल उपर होती जहां पर resistance है तो वहां से गिर सकती थी पर नीचे तो अभी जितना गिरना था उदर support है, support से नीचे नहीं जाएगी तो यहां से यह हमको पता जलता है अगर data देखते है तो खाली technical analysis, candle tick देखके chart देखके हम करेंगे तो वह 60-70% जितना होता है दोस्तों मैंने आपको बताया था आपको पूट नहीं खरीदना है और रखा है तो उसको old करके रखना है क्योंकि इदर operator market को operate कर रहे है और मेरा अंदा जाथा 400 तक market जाएगा तो आप अभी देख सकते हो market 404 तक चला गया है और यहां पे मैंने जो मेरी position थी उतर पे मैंने profit book कर लिया है तो data analysis पे एसा सब हमको जानने को मिलता है क्योंकि candlestick कभी-कभी market operator जो है operate करते है तो फेक भी direction दिखाती है पन डेटा को देखेंगे तो हमका पता चलेगा कि रोंग direction है या राइट direction तो एसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे इस channel को subscribe और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like जरूर कीजिए और हमारे channel पर की जाती है पेसे कमाने की बात तो हमारे साथ जरूर जुड़िए